पिछले साल दिल्ली में हुए श्रद्धा वालकर मर्डर केस के जैसा ही एक मामला mumbai से सामने आया है। शक के तौर पर सरस्वती को मनोज ने मौत के घाट उतारा। बड़ी ही बेरहमी से अपनी प्रेमिका की हत्या कर दी और शव को पेड़ काटने वाली मशीन से उसके टुकड़े किए। mumbai में हुए लिविंग पार्टनर की हत्या के मामले में नया खुलासा हुआ है। पुलिस को आरोपी मनोज के घर के अंदर से खून से भरी बाल्टियां मिली, जिसमें मृतक महिला सरस्वती वैद्य के शरीर के कई टुकड़े पड़े हुए थे। हॉल में 3 पेड़ काटने वाली मशीन पड़ी हुई थी और बेडरूम में काले रंग की ढेर सारी पॉलीथीन मिली। पुलिस का कहना है कि घर में इतनी बदबू फैली हुई थी कि सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। घर में ढेर सारे एयर फ्रेशनर भी मिले। आपको बता दें कि किचन में 3 बाल्टियां मिली जिसमें खून भरा हुआ था और सरस्वती के शव को छोटे छोटे टुकड़े कर उन बाल्टियों में रखा हुआ था। सरस्वती के शरीर के टुकड़े खून भरे बाल्टियों में डूबे हुए थे और मृतक सरस्वती के बाल बेडरूम में फैले हुए मिले। सबसे आम बात पुलिस ने बताया कि मनोज ने सरस्वती के शव के टुकड़ों में काटने के बाद उन टुकड़ों को प्रेशर कुकर में उबाला, फिर इन टुकड़ों को आवारा कुत्तों को खिला दिया था। आरोपी मनोज ऐसा इसलिए करता था कि शरीर के टुकड़े उबालने से घर से बदबू नहीं आए और कुत्तों को खिलाने से किसी को सरस्वती की हत्या की इसका पता ना चले। यह हत्या 3-4 दिन पहले हुई है। पुलिस ने आरोपी manoj sahani को हिरासत में लिया है। पुलिस का कहना है कि फिलहाल शव के टुकड़ों को इकट्ठा कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। मौके पर फॉरेंसिक टीम भी बुलाई गई थी। 704 फ्लैट नंबर से अन्य सबूत भी इकट्ठा किए गए। सरस्वती की हत्या एक शक के तौर पर किए जाने की जानकारी सामने आई है।
ताजा खबरों की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें times today 18 news और बेल आइकॉन को प्रेस करें।